दोस्तों, इस वीडियो में हम EaseMyTrip application की मदद से सस्ती से सस्ती फ़्लाइट बुक करना सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है और EaseMyTrip आपने सर्च कर लेना है और EaseMyTrip application को आपने इंस्टॉल कर लेना है। हमने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है तो हम इसे अभी ओपन कर लेंगे। ओपन होने के बाद आपको ऊपर पे ही फ्लाइट्स वाला ऑप्शन दिखाई पड़ता है, तो यहाँ पे फ्लाइट्स वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। यहाँ पे इसके बाद आप देख सकते हैं तीन ऑप्शन दिए हुए हैं। वन वे, वन वे का मतलब क्या है, आप एक जगह से दूसरी जगह की टिकट कराना चाहते हैं। राउंड ट्रिप का मतलब क्या है, आप एक जगह से दूसरी जगह की टिकट कराना चाहते हैं और वापसी की भी आप टिकट कराना चाहते हैं। इसके बाद मल्टी सिटी, मल्टी सिटी का मतलब एक जगह से दूसरी जगह की टिकट कराना चाहते हैं और वहाँ से कहीं और की भी आप टिकट कराना चाहते हैं। तो यहाँ पे अभी हम वन वे इसमें सेलेक्ट करने वाले हैं। इसके बाद फ्रॉम में आपने वो जगह डाल लेनी है जहाँ से भी आप अपनी यात्रा करना चाहते हैं। जैसे मुंबई से हमें अपनी यात्रा करनी है तो जैसे ही हम यहाँ पे सर्च बॉक्स में एम यू एम डालते हैं तो यहाँ पे मुंबई का छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हमारे सामने आ चुका है, तो इस पर आपने क्लिक कर लेना है। इसके बाद टू में आपने वो अपनी डेस्टिनेशन डाल लेनी है कि जहाँ तक भी आप यात्रा करना चाहते हैं। जैसे हम दिल्ली तक यात्रा करना चाहते हैं तो जैसे ही हम डी ई एल टाइप करते हैं तो यहाँ पे new Delhi Indira Gandhi international airport हमारे सामने आ जाता है, तो इस पर आपने क्लिक कर लेना है। अभी हमारा फ्रॉम हो गया और टू भी हो गया। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं डिपार्चर डेट। डिपार्चर डेट में अगर क्लिक करते हैं तो अलग-अलग मंथ इसमें दिए हुए हैं। जैसे यहाँ पे ये अगस्त का मंथ है और यहाँ पे ये सितंबर का मंथ है। तो यहाँ पे रुपीज़ भी लिखा हुआ है चार हज़ार चार सौ सत्तावन, मतलब सात सितंबर की ये सबसे सस्ती फ्लाइट है। इसके नीचे रेट भी लिखा हुआ है। इसी के साथ सभी डेटों के नीचे उसका लोएस्ट प्राइस भी लिखा हुआ है कि इस दिन की ये सबसे सस्ती फ्लाइट है। तो आपने अपनी डेट इसमें सेलेक्ट कर लेनी है। डेट सेलेक्ट करने के बाद ट्रेवलर्स में आपने क्लिक कर लेना है और जितने भी लोगों की टिकट करानी है तो एडल्ट्स वाले ऑप्शन में आपने ये यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। हमने ओनली एक बंदे की टिकट करानी है। इसी तरह आप चिल्ड्रन की भी टिकट करा सकते हैं और इन्फेंट की भी टिकट करा सकते हैं। आपने सेलेक्ट करके यहाँ पे डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद क्लास की बात करें तो आपने यहाँ पे ये सेलेक्ट कर लेना है कि किस क्लास में आप अपनी टिकट कराना चाहते हैं। इकोनॉमी में कराना चाहते हैं तो इकोनॉमी, या बिजनेस में कराना चाहते हैं तो बिजनेस। तो इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं और ऑप्शन भी दिए हुए हैं, जैसे defence forces, student, doctor and nurses and senior citizens. आप इसमें से कुछ भी हैं तो वो सेलेक्ट आप कर सकते हैं। आपको कुछ और डिस्काउंट इसमें ये सेलेक्ट करने पर मिल सकता है। इतना करने के बाद आपको सर्च फ्लाइट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद मुंबई से दिल्ली की ओर जाने वाली सात सितंबर थर्सडे की सभी फ्लाइटों की लिस्ट यहाँ पे आ चुकी है। यहाँ पे आप इसे सॉर्ट भी कर सकते हैं। मोर फिल्टर्स वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं, इसके बाद सॉर्ट बाय वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं तो प्राइस के हिसाब से अभी आप इसे सॉर्ट कर सकते हैं कि सबसे सस्ती फ्लाइट हमें सबसे पहले दिखाई दे, उसके बाद नीचे की तरफ महंगी महंगी फ्लाइटें आती रही। तो यहाँ पे लो टू हाई के हिसाब से हमने इसे सॉर्ट कर रखा है। आप यहाँ पे डिपार्चर के हिसाब से भी सॉर्ट कर सकते हैं कि सात सितंबर की सबसे पहले जाने वाली फ़्लाइट हमें सबसे ऊपर दिखाई दे, उसके बाद उसके बाद जाने वाली फ़्लाइट हमें दिखती रहे। यहाँ पे अभी हम प्राइस के हिसाब से सॉर्ट कर रहे हैं तो लो टू हाई प्राइस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके हमें यहाँ पे अप्लाई कर लेना है। अभी सबसे ऊपर हमारी सबसे सस्ती फ़्लाइट आ चुकी है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि इक्कीस बज के बीस मिनट में, मतलब रात को नौ बज के बीस मिनट में चलने वाली है मुंबई से और यहाँ पे दिल्ली पहुँचने वाली है तेईस बज के पैंतालीस मिनट, मतलब रात को ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट में। और एक नॉन स्टॉप फ्लाइट है, कहीं भी ये और जगह नहीं रुकने वाली है, सीधा मुंबई से दिल्ली की ओर ये जाने वाली है। इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप स्पाइस सेवर वाले ऑप्शन पे, बुक नाउ वाले ऑप्शन पे आपने इसके बाद क्लिक कर लेना है। यहाँ पे अभी आप अपनी फ़्लाइट की डिटेल्स देख सकते हैं और नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे फ्री मेडिकल रिफंड पॉलिसी आप देख सकते हैं। यहाँ पे इसका मतलब यह है कि अगर इन फ्यूचर आप अपनी इलनेस या सिकनेस की वजह से अपनी फ़्लाइट कैंसिल करते हैं तो यहाँ पे आपको फुल रिफंड मिलेगा और इसके लिए अभी आपसे कोई भी चार्ज नहीं लेने वाला है। तो यहाँ पे आप नॉर्मली यस कर सकते हैं और यहाँ पे आप कुछ डिटेल्स, कुछ इन्फॉर्मेशन इसकी पढ़ सकते हैं, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी आप इसकी पढ़ सकते हैं। इसके बाद ये आपसे अभी ट्रैवल इंश्योरेंस लेने के लिए एको का बोल रहा है। यहाँ पे अभी अगर आप एक सौ निन्यानवे रुपये देते हैं तो आपका ये ट्रैवल इंश्योरेंस कर देगा। लेना चाहते हैं तो यस करना है और एक सौ निन्यानवे रुपये एक्स्ट्रा आपको पे करने होंगे। लेकिन अगर नहीं लेना चाहते हैं तो I am willing to risk my trip वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद आप देख सकते हैं प्रोमो कोड आपके सामने आ चुके हैं। इसका मतलब जैसे हमने ये पहला वाला प्रोमो कोड सेलेक्ट कर रखा है तो आपकी कोई भी कन्वीनियंस फीस नहीं लगने वाली है। तीन सौ चार सौ रुपये जितना भी फीस लगती है ये आपकी कन्वीनियंस फीस नहीं लगने वाली है। लेकिन अगर आप दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे चार सौ रुपया आपको इसमें ऑफ मिलने वाला है। तो ऑटोमेटिकली अपने अनुसार आप प्रोमो कोड को रीड करके बेस्ट प्रोमो कोड अपने लिए अप्लाई कर सकते हैं। हमने ये वाला अभी अप्लाई कर दिया है। इसके नीचे अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे कुछ और इन्फॉर्मेशन दी हुई है, चाहे तो आप इसे भी रीड कर सकते हैं। इसके बाद कंटिन्यू बुकिंग वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। यहाँ पे इसके बाद आपको अपने कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन डाल लेनी है, आपका ईमेल एड्रेस डाल लेना है और आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल लेना है। ध्यान रहे जो भी आप ईमेल एड्रेस डालते हैं और मोबाइल नंबर डालते हैं वो आपने सही सही डालना है, क्योंकि इसी ईमेल एड्रेस पे आपकी बुक हुई टिकट को भेजा जाएगा और इसी मोबाइल नंबर पे आपका पीएनआर नंबर भेजा जाएगा। इसके बाद आपको एडल्ट का नाम यहाँ पे ऐड कर देना है। ऐड एडल्ट वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो मिस्टर, मिस और मिसेस सेलेक्ट करके उसका नाम और लास्ट नेम डाल के आपने सेव ट्रैवलर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इतना करने के बाद कंटिन्यू टू पेमेंट वाले ऑप्शन पे आपने सीधे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं आपसे ये सीट सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी कलर के हिसाब से यहाँ पे प्राइस आपको पे करना पड़ेगा। जैसे ये वाले कलर की सीटें फ्री हैं, लेकिन ये वाला जो कलर है इसके लिए आपको एक से दो सौ रुपया एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। यहाँ पे सीट सेलेक्ट करने के लिए आपको अलग-अलग कलर दिए हुए हैं। आप यहाँ पे नीचे कलर देखकर उसका रेट भी यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपको सीट सेलेक्ट करनी है तो कर सकते हैं, यहाँ पे फ्री वाली सीट भी अवेलेबल है, इन्हें भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको सीट सेलेक्ट नहीं करनी है तो आपको कुछ नहीं करना है, नीचे कंटिन्यू बुकिंग वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपसे ये मील ऐड करने के लिए बोल रहा है, भोजन ऐड करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पे भोजन मील के हिसाब से आपको इसमें पेमेंट भी करना होगा। ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे ऐड नहीं करना चाहते हैं तो इसे आपने ऐसे ही छोड़ देना है और कंटिन्यू बुकिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके बाद आपसे ये पाँच के जी अगर आप एडिशनल बैगेज अपना लाते हैं तो इसके लिए आपको बाईस सौ पचास रुपया एक्स्ट्रा पे करना होगा। अगर लेना चाहते हैं तो यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके ले सकते हैं, अदरवाइज इसे भी आपने ऐसे ही छोड़ देना है और कंटिन्यू बुकिंग वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं अपनी फ़्लाइट का रिव्यू आप कर सकते हैं। रिव्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो पूरी डिटेल्स आप अपनी देख सकते हैं कि 7 सितंबर 2023 थर्सडे को मुंबई से ये नौ बज के बीस मिनट में रात को चलने वाली है और दिल्ली ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट रात को पहुँचने वाली है। तो यहाँ पे अपनी फ़्लाइट आप एक बार रिव्यू और कर सकते हैं, ट्रैवलर का नाम भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे पेमेंट करना है, चाहे तो नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, यूपीआई से कर सकते हैं और गूगल पे से कर सकते हैं। कई सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। जैसे हम यहाँ पे गूगल पे से कर रहे हैं तो जैसे ही हम गूगल पे वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली ये गूगल पे एप्लीकेशन पे हमें रिडायरेक्ट कर देगा। इसके बाद गूगल पे में आपको इस तरह से दिखाई पड़ता है। यहाँ पे आपको पेमेंट कर देना है और अपना छः डिजिट का यूपीआई पिन आपने डाल लेना है तो आपकी टिकट बुक हो जाएगी। अभी हम यहाँ पे कोई भी टिकट बुकिंग नहीं कर रहे हैं, जस्ट ये एग्जाम्पल आपको दिखाने के लिए था। जैसे ही आप अपनी टिकट बुक करते हैं तो आपने जो भी ईमेल एड्रेस इसमें दिया हुआ है उसमें आपकी टिकट को भेज दिया जाएगा और आपके मोबाइल नंबर में आपके पीएनआर नंबर टिकट का भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से EaseMyTrip की मदद से आप एकदम आसान तरीके से सस्ती से सस्ती फ़्लाइट बुक कर सकते हैं। धन्यवाद।